पूर्णीड इस बाद अप्रेल महा में नौ अप्रेल से सत्रा अप्रेल तक चेत्रो मास्त के नहूरात्वी प्रारम पुरे लिए जिसके अंदर सच्चे मन से माता की पूर्जा वो आराधना करी जाए तो हरो तो माता रानी का आश्रवाद मिलता है और जातक की समस्त मनोकामना कून होती है वेसे तो नवरात्री भावती शुप मानी जाती है लेकिन नवरात्री के लोडान कुछ ऐसी वस्तू है जिनको घर लाने से नकारत्र का पुर्जा घर में प्रवेश करती है वह चेत नवरात्री में कौन सी वस्तू भनने ही लाना चाहिए आईए उचेन के जोत्य साचार से जानते है यास्री स्वयं सुक्रतिनाम भविश्व लक्ष्मिह पापात्माम क्रत धियाम रदेश उबुद्धी शद्धाम इस्तताम कुल्यनह प्रवश्च लज्जात्वाम ताम नतहस्मह परिपालय देविश्वम्मा भगवती परामबा के नवरात्रे प्रारंब हो रहे हैं छेत्रीयन्वरात्रा वर्ष का प्रारंब होना होता है बड़ी उस्सुक्ता, उमंग, और छेत्रीयन्वरात्रा का.. किसी भी शुबकार्येके लिए या कोई शुब्खरीदी के लिए लोग इंतजार करते हैं और उस सुकता में बहुत सारी चीजे खरीदे लेते हैं लेकिन चेतरी नौरातेरा में हर वस्तु खरीदना शुब नहीं मानी जाती इसमें चामल की खरीदी ना करना चाहिए चामल की खरीदी से बचना चाहिए इलेक्ट्रिक सामान जो होते हैं टीवी फ्रीज और भी जो इलेक्ट्रिक चीजें होती हैं वो खरीदने से भी बचना चाहिए इसी प्रकार से कपड़ों में काले कपड़े खरीदने से बचना चाहिए लोहे की वस्तुवें खरीदने से बचना चाहिए काले कपड़े खरीदने से व्यक्ति की उन्नती नहीं होती है उन्नती में बाधा आती है इसी प्रकार से लोहा खरीदने से ग्रह पीडा उत्पन्न हो जाती है चावल खरीदने से जो वो सुक्रत करता है नवरात्रे में पुर्ण्य करता है उसको वो पूर्ण का पूर्व फल प्राप्त नहीं होता है इसी प्रकार से इलेक्टरानिक सामान यदि वो खरीदता है तो चेत्रमास के नौरात्रे में उर्जा इतनी होती है और उर्जा वाला ही जैसे हम कोई वस्तु सामगरी खरीद लेते हैं तो वो इस कारण से बाधित ह होती है उसकी पूर्ण सिद्धी प्राप्त नहीं हो पाती बार बार खराब होने वाली इस्तिती उत्पन्न होती है इसलिए नौरात्रे के बाद में एकादसी से लेकर तो पूर्णी मा तक यह जितने भी सामान आपको खरीदना है तो खरीदिये लेकिन नौरात्रे में यह स सारी वस्तुवे खरीदने से बचना चाहिए जैस्रीकृष्णा